जो है Class 11 mathematics की NCERT बुक्स की Exercise 10.1 से लिया गया है। तो इस क्वेश्चन को देखने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। तो क्वेश्चन है, the slope of a line is double of the slope of another line if tangent of the angle between them is one upon में three, find the slope of the line. तो एक रेखा की ढाल दूसरी रेखा की ढाल का दुगना है, यदि दोनों के बीच का कोण की स्पर्शज्या यानी कि tangent 1/3 हो तो दोनों के बीच की ढाल ज्ञात करनी है। तो यहाँ पर दोनों लाइनों का जो है ढाल यानी कि स्लोप दे रखी है कि पहले एक की स्लोप दूसरे से दुगनी है, तो और दोनों के बीच का जो एंगल की स्पर्शज्या यानी कि tangent है, यानी कि दोनों के बीच अगर थीटा एंगल है तो टेन थीटा वन अपॉन में थ्री के इक्वल है, तो बीच का एंगल निकालना है, ये ढाल कितनी है वो निकालनी है हमारे को। तो let the slope of the two lines be m and two m. M और टू एम इसलिए लिया है क्योंकि अगर एक का स्लोप दूसरे से दुगना है यानी कि एक की ढाल दूसरे से दुगनी है, तो एक अगर एम होगा तो दूसरा टू एम हो जाएगा। अब वो कह रहे हैं कि हमारे को दिया हुआ है कि टेन थीटा जो है इनके बीच का स्लोप है जो कि वन अपॉन थ्री के इक्वल है, तो दोनों के बीच का स्लोप वन अपॉन थ्री के इक्वल है, तो ये लिख दिया tan theta is equal to one upon में थ्री। अब टेन थीटा निकाल का तरीका क्या है निकालने का कि दोनों, अ, के एंगलों, दोनों रिल-, लाइनों के बीच का जो एंगल है उसका टेन थीटा हमारे को निकालना है। तो टेन थीटा होगा आपका M two minus M one upon में one plus M two mine M two into में एम वन, या एम वन इंटू में एम टू भी कह सकते हैं। तो अब एम टू की वैल्यू जो है यहाँ पे रखेंगे और इसका हम जो है मोड ले लेते हैं क्योंकि वैल्यू पॉजिटिव और नेगेटिव भी हो सकती है। तो one tan theta one upon में थ्री है तो वो लिख दिया, और एम टू जो है हमने लिया टू एम और एम वन जो है वो एम लिया, तो ये हो गया two M minus M upon में वन प्लस में एम इंटू में टू एम। तो ये हुआ वन अपॉन में थ्री और ये टू एम माइनस एम हो गया एम और ये वन प्लस में टू एम का स्क्वायर हो गया, और इसका मोड भी साथ साथ लगाते हैं। तो पहले हम पॉजिटिव लेंगे, तो मैं मोड हटा के ही चल रहा हूँ, पॉजिटिव साइन लेने के लेके चलते हैं। तो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो वन प्लस में two M square is equal to three M हो गया, और इनको साइड चेंज करके एक साइड में ले आएंगे तो two M square minus three M plus one equal to zero हो गया। और इसके क्योंकि थ्री एम के माइनस के थ्री एम के फैक्टर करेंगे, टुकड़े करेंगे, तो ये हो जाएगा माइनस के टू एम माइनस एम और ये प्लस का वन है। अब पहले दो में से टू एम जो है कॉमन आएगा तो हमारे पास बचा एम माइनस वन, और इधर माइनस वन कॉमन लेंगे तो m minus one equal to zero. तो एम माइनस वन जो है वो कॉमन निकल आएगा और इधर आया two m minus one equal to zero. अब या तो एम माइनस वन ज़ीरो के इक्वल है या टू माइनस M two m minus one zero के इक्वल है तो दोनों या दोनों ही ज़ीरो के इक्वल हैं। तो हम एम माइनस वन को अगर ज़ीरो के इक्वल लेते हैं तो एम आया वन, और जो है अगर हम टू एम माइनस वन को ज़ीरो के इक्वल लेते हैं तो क्योंकि वो भी पॉसिबिलिटी है कि दो दूसरा भी ज़ीरो हो सकता है, तो टू एम माइनस वन को ज़ीरो लिखते हैं तो जो है तो इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो हमारे पास जो है m की दूसरी वैल्यू आएगी, ये हो जाएगा two m equal to one, यानी कि m is equal to one by two. तो m की दो वैल्यू आई अगर हम पॉजिटिव साइन लेते हैं तो m one m equal to one हो गया या m is equal to half हो गया। वैसे आपको पता लग रहा है ये दोनों एक दूसरे के एक दूसरे का डबल है। अगर हम नेगेटिव साइन लेते हैं तो वन अपॉन में थ्री जो है वो हो जाएगा m अपॉन में one plus m two m square का नेगेटिव, यानी कि एम एम को माइनस का कर दिया। तो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो one plus two m square is equal to minus के थ्री एम, और माइनस के थ्री एम को लेफ्ट साइड में लाएंगे तो प्लस के थ्री एम हो जाएंगे, तो two m square plus three m plus one equal to zero, और थ्री एम के फैक्टर करते हैं तो टू एम और प्लस के एम हो जाते हैं, तो two m square plus two m plus m plus one equal to zero. तो टू एम स्क्वायर प्लस और टू एम में से टू एम कॉमन निकलाएंगे तो यहाँ बचा ब्रैकेट में एम प्लस वन, और एम प्लस वन में से वन कॉमन निकलेगा तो m plus one equal to zero. तो एम प्लस वन इंटू में टू एम प्लस वन, ये जो है आपके पास आया इक्वल टू ज़ीरो के। तो एम जो है वो हो गया माइनस के one, m plus one equal to zero रखेंगे तो एम हो गया माइनस का वन, और टू एम प्लस वन को अगर हम ज़ीरो के इक्वल रखते हैं तो two m is equal to minus one, यानी कि एम जो है माइनस के वन बाई टू हुआ। तो इस तरह से ये भी एक जो है दूसरे का डबल है। तो इस तरह से एम की हमारे को चार वैल्यू मिलती हैं कि अगर एम वन है तो दूसरे वाला एम जो है हाफ होगा, यानी कि आपको जो है एक एंगल दूसरे का, अगर माइनस वन है एक एम तो दूसरे वाला माइनस के वन बाई टू होगा। इस तरह से जो है वन और वन अपॉन में टू दूसरा आंसर हुआ। उम्मीद है आपको वीडियो जरूर पसंद आया होगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए।